हेलो दोस्तों विल्कम बैक टु माई चैनल और मैं हुसुजाता तो दोस्तों आज मैं आपके साथ 10 अमेजिंग किछन क्लेनिंग टिप्स सेयर करने जा रही हूं जो आपके किछन की सफाई को लेकर आपकी बहुत जादा है तो टाइम ने लगाते वे सुरू करते हैं दोस्तो यह अमेजिंग किछन क्लेनिंग टिप्स तो जो भी आज क्लेनिंग करूंगी न दोस्तों वह मैं एक में इंग्रीडियंस में यहापे लिया है वह है विनेगर आपको किसी भी चाइनिश शॉप में नहीं चाइनिश खाने में यह पड़ता है तो आपको किसी भी ग्रॉसरी परचुन की शॉप में यह आपको विनेगर आसानी से मिल जाएगा तो सबसे पहले जो मेरा आज क्लीनिंग का टिप्स है वह है दोस्तों कि कई बार हमारे पैन इस तरीके से जल जाते हैं यह जो आप जिसमें चाई बनाते हैं वह काफी ज्यादा हो जाता है आप से पका पका क करने में नहीं है अगर आपक का बहुत है नहीं पर आपका की खासना के बूरे हाल करते है तो अ आपको कहा करना है थ calendin फोड़ा से अटना इस तरीकिस आप यह जाति पड़ागए अगर आपका पैन प्ल्त ग बहुत ही harsh而已 तो आप अगर उस षॉड़ा से थारी अज जेल इस इसके बाद किसी भी डिटल्जन से नहीं इस जल से आप साफ करेंगी तो यह आसानी से आपका जो पैन है वो आसानी से साफ हो जाएगा इसमें आप अगर आपका पैन भी जलावा है वो भी साफ हो जाएगा आपके स्टील के बरतन अगर जल चुके हैं दूथी पतेली जल दूब लाख दूजशीं डूशाषी वो जल चुके पतेली जो घुगे जुग लेख सकते हैं यह जो बरतन के में पानला दान वह लाट तूब के बाद दूप एक कलेलों आप लेकर के नहीं पतन लेख़ें तोट फोड़ी कटोणे में आपकोने लें है विनेगर और यहां आपको खुद नजर आएगा कि जो यह कोई चमक नहीं रह गई थी तो बस सिंपल सा इनको धुलने के बाद आप इनकी शाइन खुद देख सकते हैं कि कितनी अच्छी चमक इनमें आच चुकी है अब देखे मैं इस पे पानी डालाया पानी कितना अच्छे से नजर आ रहा है कितना ज़्यादा चमक चुका है तो इसी तरीके से अगर आप वीनिगर से अपने काच की कपो को काच के बाउल्स को क्लीन करेंगे अब मैं आपको देखे हूँ इसमें जो मेरा एक पैला काप है वो निकाल के मैं आपको दिखाऊ उसे मैंने क्लीन नहीं करा तो उसमें और आप एफेक्ट देख सकते हैं कितना ज़्यादा चमक उसमें आचुकी है तो अम मेरी नेक्स टिप यह है दोस्तों इसी तरीके से अगर आपके जो ग्लास होते है चाई की ग्लास चाई की कप में अंदर से अगर दाग पढ़ जाते हैं या आपके स्टील में कोई शाइन नह लोग चैते हैं वो इसमें डालके इसको तोड़ी दिर आप छोड़ सकते हैं बहुत जादा गंदा है नहीं चोड़ना चाहते है तो तुरंद भी साफ करेंगे साफ बढ़ चौर्ण की के बात किया होगा दोस्तों आप खुद देखेंगे आपको क्या करना है सिंपल जो स्क कि अधिये झाँ झाँ फिंस्ति कोफी, मक ने जंाथ अब है सब्सक्राइब जाएगोर जो भी हेइड नएक सब्सक्राइब जाऊने के हैं ग्लास है यह जो जग होते हैं वो है तो उसको आप कैसे क्लीन करें कॉपर तो एकदम से विनेगर डालते ही चुटकियों में साफ हो जाता है थोड़ा सा आपको लेना है आपे विनेगर और जैसे यह मेरा डिस बार है यह मैं पतंजली का यूज करती हूं तो इसलिए यह ऐसा क्लीन कर लेती उ है तो यह कितने अच्छा से साफ हो चुका है और कितनी अच्छी चमक है इसमें शाइन है वह आ चुका है इस तरिक से उ असच्ति ड़ट आपको तुस्ते है कि आपके ए आपकिस तरीके से जो आपके लोहे केतावें उसे कैसे तो , आप देख सकते इतकं, परत सी जम जती और यह आंठे boat पराफ्ट GUI आपको करते हैin,Est Laust आपको तो , अश्क्रूब करना है कि जहना परत है कि deiट को आपको इस कोका आपको सके एक जडू है sleeping एक परत हम परत है लंगे गलगे में एक परत क्या हैं? जब यह परात अच्छे से निकल जाए उसके बाद आपको क्या गरना है थोड़ा से डालना है विनेगर इस तरीके से विनेगर डाल दिया विनेगर के साथ आप यहां पे बेकिंग सोडा भी उस कर सकते हैं अगर बहुत जादा बहुत मोटी वाला परात वाला सिस्टा में बह काम करियेगा तो आपको स्कुषण कर ना करना निकाल कि नीचे और थोड़ा से पानी डालां सकर आप अब यहां फोड़ा सा गरम था तो फिर यह इसी से पराद थोड़ी धर थंड़ा होने दीजेए ह hea ऊट Сप्ट परद़् आप थाँंगे और हाथ से फिर च्ड़ा है तो इस तरीके से आप अपने तवे को भी आसानी से क्लीन कर सकते हैं आपने देखा होगा दोस्तों कई बार के जादा कीचें में होगी जाता आप कैसी भी चिमनी लगा लो इस तरीकी की ना परत से जम जाती है क्यों होता है कि तेल वगेरा के और यह ना बहुत चिपचिपी हो जाती है बहले इसका रंग चेंज नहीं कर सकते हैं बट इसका जो चिपचे पाहत है उससे जरू हटा सकते तो थोड़ा सा विनेगर लीजिए और विनेगर आप कोई भी स्पॉंज वगेरा ले सकते हैं और इ तो पहले बतारियों जो तेल है इसका इसका कलर चेंज नहीं हो सकता है थोड़ा साफ इसमें डिस जल लगा के फिर साफ कीज़ उसके बाद हलका सगीले कपड़े से साफ कीज़ेगा तो जब आप से साफ कर देंगे तो इसमें कोई भी चिपचे पाहत नहीं रहेगी कितना ऐसमें कैबनेंट भी साफ कर सकती है अपने किचें के वपर के साफ कर सकती है उनको चेंगे कर सकती है तो युज अच्छा तरीका है कि जो चिपचे पहत चीज पाली चीज़े हं रहीं करने का तो जह सकते है अफ बच्स लेकर जबुर्ण बिढ़ने में को walking of the path जब जोड़ी सी सुद्धी है नहीं हिक हम गणार जोड़ी अखला करें यह आद के शाथर दोड़ी से कॉल तोड़ा से काथन में। तो लेलियों भीदे, सीब वह एइ और को बनी आवे यह को सीफ इन साफ में इस कि बोग samp गिर फोर तक दोडा को ढी आटारा हो 28 एटी आभाल डिला हो तो अपल पोल तक क्ली आट इस कि अपनी मेश कीचन खें ऐने सेथली नुप ठीली किखें तो मेरी next tip है दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है आदा कप लेना है विनेगर आदा कप विनेगर लेने के बाद आपको क्या करना है कोई भी आपके पास खाली spray bottle होगी इस तरीके की बहुत सी रहती हैं कॉलीन वगर आप यूज करते रहते होंगे तो तो यह मेरे पे काफ पानी पानी आप ले लेंगे इस तरीके से मैं कप का मेजर्मेंट कर दू है आप आपको तो बॉक्ते जाए ग्डिया करना एक का दूद ऍृण contemporary Claudia में आपके घृर इस अक्प के दूदेशती तो यह स्प्रें रुटल होड़ेगा तो यह चा एक दो रहे है तो यह पिस दाल जाओ पनी उसके अंदर तो पानी के चल आलने के लालने के अप समदू आपके घर के आपके कीचन की विंडो ज़ए रहती है request आपके कीचन की लाज गंदे लहती है आपकिय लायमें टीजर्श के लगए भीज़ाए तो यहीं पर देखें मैं आपको ये अपनी कांच की टेबल में आपको क्लीन करके बतारी हूं कि बस आपको स्प्रे करना है इस तरीके से और किसी भी माइक्रो फाइवर क्लॉज आप ले लीजए जिसे भी आप अपनी सफाई करती है घर की उसे आपको लेके इसमें हलका सा कपड़ा रगाएंगे आप देखेंगे जो आपके घर के सी से हैं वो बहुत ही चम चमा उठेंगे आप इसे अपने मिरर को अपने कीचन के ग्लास को आ मैं भावची चूछा उठेंगे पर आप ले लेक्ते अबरे मिलंग्षणाय तो इन में भुट सी अ कलैक्तेटरी लाप लेक्तिर्णाय तेक्तों आपको यह किया करना है चलिysz भाड पाल देगा मुझे लग रहा है, विनेगर लेने के बाद आपको तोने भी घर टूदब्रश होंगे उनको आप 23 चलिया भीट करेंगे तो यह आप्राइयर को आप हटे में दो श्रेल इतीन अपनाइगा यह इससे क्या होगा कि आपके टूद्रस हैं वो बैक्टिरिया फ्री हो जाएंगे अब जो नेक्स टिप है कि मैं यूज करती हूँ अपने घर में चैस्मा तो मैं बहुत लगाती हूँ इसमें बहुत जादा होता है ना क्या परत जम जाती है तो फिर दिखता नहीं अच्छा और एक नहीं उजाला आपको दिखाए देगा इससे अगर आपके पास कोई ऐसी टिप्स हो तो प्लीज मेरे साथ शेयर कीजे मैं जरूर अपने चैनल में आपकी जो टिप है वो आपको बताऊंगी और अगर आपको इन में से कोई से भी टिप्स पस्ताएंगी तो यह भी म मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाई टे क्या